अपके साथ कृतिका अनुपमा से रातो रात गायब हुए अनुच कापाडिया रुपाली गांगुली ने बता दिया पूरा सच टीवी का धमाकेदार शो अनुपमा इन दनों काफी जादा सुर्खियों में है अनुच कापाडिया और अनुपमा जोली शादी के बंधन में बंधने वाले हैं जिसे लेकर फांस भी काफी जादा एक्साइटेड है हलाकि दोनों की शादी को लेकर शापरिवार में अभी भी तनाओ बना हुआ है बीते दिन के एपिसोड में दिखाया गया कि शापरिवार के कुछ सदस से अनुपमा को अनुपमा को अनुप से शादी करने से मना करते हैं लेकिन अब अनुपमा अपनी बात पर अड़ी रहती है हाला कि कल के शो में एक भी पल के लिए अनुपमा यानि की गौरफ खर्णा की जहलक नहीं दिखाई दी है गौरफ खर्णा की अनुपमा में ना नजर आने से दर्शक काफिजादा डर गए और उन्होंने ये एक अनुमान लगा लिया कि शो से शायद अब अनुच कापाडिया का एक्जिट हो गया है खासवा तो ये है कि ट्विटर पर फांस ने हाश्टेग विमिस्यू अनुच कापाडिया ट्रेंड भी शुरू कर दिया था इतना ही नहीं कुछ फांस ने तो अनुच कापाडिया को शो में तुरंत वापस लाने की मांग भी की वह कई यूजर्स ने लिखा कि वी मैस यू अनुच कापाडिया बता दे कि गौरफ खन्ना के लिए उमड़ा प्यार देकर खुद रुपाली गांगुली भी रियाक्शन देने से पीछे नहीं हटी रुपाली गांगुली ने अपनी इंस्टाग्राम स्टोरी से गौरफ खन्ना की एक फोटो शेयर की और लिखा क्योंकि हर कोई इन्ही को ज्यादा ही याद कर रहा है खाजबा तो ये है कि खुद गौरफ खन्ना ने भी फान्स के इस ट्रेंड पर रियाक्शन दिया है गौरफ ने रुपाली की स्टोरी को शेयर करते हुए लिखा मुझे पहले क्यों नहीं बताया मैं भी सबको खुब मिस कर रहा हूँ रुपाली और गौरफ के रियाक्शन को देकर कहा जा सकता है कि वो कहीं नहीं जा रही है और अब जल्द ही अनुच और अनुपमा की शादी के लिए फैंस का फीज़ादा एक्साइटेड है इस वीडियो में फल्हाँ ये इतना है